Hello friend, welcome to your channel Gyan for exam. आज की इस वीडियो में आप सभी जानेंगे जो बिहार SSC CGL 2022 की डेली का प्रैक्टिस सेट जो कराया जा रहा है, उसी सेट में क्राउन पब्लिकेशन का सेट नंबर फाइव है। इससे पहले ऑलरेडी चार सेट अपलोड कर दिए गए हैं जो कि आपका बिहार एसएससी के प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे। साथ ही साथ आपका प्लेटफॉर्म पब्लिकेशन के भी प्रैक्टिस सेट डेली आपको करा दिए जा रहे हैं, वह भी आपके टोटल 20 प्रैक्टिस सेट में उसमें 15 ऑलरेडी कंप्लीट हो चुके हैं। आपने वो भी नहीं देखा है तो वो आप बिहार एसएससी के प्रैक्टिस सेट वाली प्लेलिस्ट से देख सकते हैं। साथ ही साथ इन सभी का PDF आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएंगे, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। साथ ही साथ आपको बता दूं कि ये हमारा एक छोटा सा प्रयास है जहां पर आपको प्रत्येक सेट में पूरे डिटेल्स के साथ आपको कराए जा रहे हैं, यानी कि जितने भी उस प्रश्न से संबंधित जो कुछ भी मोस्ट इम्पॉर्टेंट पॉइंट रहता है वो आपको हम बता देते हैं। फिर भी आपको कोई और भी सजेशंस देना हो, कोई और आपके मन में विचार है कि ये कुछ और सुधार होना चाहिए, तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएंगे। और अगर हमारा ये प्रयास आपको अच्छा लगता है, आपके लिए हेल्पफुल है, तब आप हमें कमेंट में ज़रूर बताया करेंगे। आइए चलते हैं, आज का पहला जो प्रश्न रहेगा सेट नंबर पाँच। सेट नंबर पाँच का पहला प्रश्न कुछ इस तरह से है। वीडियो को एक बार आप शेयर ज़रूर कर देंगे अपने दोस्तों के साथ, साथ ही साथ चैनल पे नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, बेल आइकन को ऑन कर लेंगे। आइए देखते हैं, सबसे पहला प्रश्न है कि गोल्डन हैंडशेक निम्नलिखित में से किस योजना का एक और नाम है। आपको सभी प्रश्न में जो इम्पोर्टेंट रहेगा वो हम बताएंगे। समय थोड़ा आपसे ज़्यादा लेंगे हम, 25 से 30 मिनट, मगर सभी इंफॉर्मेटिव पॉइंट आपको देंगे। ऐसा नहीं कि आप 15 से 20 मिनट की कोई छोटे-छोटे वीडियो मिलते हैं जिसमें कि सिर्फ क्वेश्चन और आंसर करा दिया जाता है, वो आपके लिए हेल्पफुल नहीं, वो हर कोई पढ़ लेता है। ठीक है, आपके लिए ज़रूरत है कि उससे संबंधित जो एक्स्ट्रा पॉइंट है वो आपको अलग बनाएगा अपने आप से औरों से, तो ये ध्यान रखेंगे। चलिए, उम्मीद है आप हमारे साथ बने रहेंगे लास्ट तक, और वीडियो पसंद आने पर आपको पता है क्या करना है। तो देखिए, प्रश्न था कि गोल्डन हैंडशेक निम्नलिखित में से किस योजना का एक और नाम है। तो आपको पता होना चाहिए कि गोल्डन हैंडशेक जो है स्वैच्छिक सेवानिवृत्ति योजना को ही कहा जाता है। ये जो है रोजगार अनुबंध की एक शर्त होती है जिसमें कर्मचारियों को ये कहा जाता है कि आप समय से पहले ही अगर आप चाहें तो अपना सेवानिवृत्ति यानी कि नौकरी पद छोड़ सकते हैं।
दूसरा प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद की कार्यप्रणाली के अंतर्गत भारतीय संविधान में संशोधन किया जाता है? पॉइंट इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहले आप जानिए कि भारतीय संविधान में संविधान संशोधन की प्रक्रिया का वर्णन भाग 20 के अंतर्गत अनुच्छेद 368 में है, यानी कि ऑप्शन नंबर ए है ना। और ये अनुच्छेद जो है संविधान के विभिन्न भागों में संशोधन करने के लिए कुछ विशेष विधियों का वर्णन करता है, जिसके अंतर्गत क्या-क्या, तो संसद के दो तिहाई बहुमत द्वारा संशोधन होना चाहिए। संसद के दो तिहाई बहुमत द्वारा संशोधन के साथ-साथ राज्यों के विधानमंडल से भी पारित विधान होने चाहिए। ये सभी पॉइंट जो है वो संविधान संशोधन प्रक्रिया के उपाय होते हैं। तीसरा प्रश्न, जल जीवन हरियाली योजना के तहत बिहार का कौन सा जिला पहले स्थान पर? ये करंट के प्रश्न है, तो इसके तहत आपको यह प्राप्त होगा गया, है ना, पहले स्थान पर गया, दूसरे स्थान पर जहानाबाद, तीसरे नंबर पे औरंगाबाद और चौथे नंबर पे नालंदा, यानी कि वन टू थ्री फोर इस सीक्वेंस में आपको दिए गए हैं। जल जीवन हरियाली के तहत पहला जिला गया। चौथा प्रश्न है कि विजयनगर शहर और शहर जो है किस नाम से जाना जाता है? तो विजयनगर शहर को हम एक अन्य नाम से जानते हैं, वह हम्पी के नाम से जाना जाता है। विजयनगर की बात करें तो उसका अर्थ होता है जीत का शहर। ये जो है विजयनगर साम्राज्य की राजधानी शहर जो है दक्षिण भारत में फैला हुआ है और इसका मुख्यतः कर्नाटक के चारों ओर जो हम्पी है वहाँ पर प्राप्त होता है। पांचवा प्रश्न, पांचवा कहता है कि निम्नलिखित तुगलकी राजवंश से किस सुल्तान ने चांदी के सिक्कों के स्थान पर तांबे सिक्के चलाए थे? चांदी के स्थान पर जो तांबा का सिक्का चलाया था, इसके बारे में आपको पता होना चाहिए कि इस वर्ष 1330 में, 1330 ईस्वी में दिल्ली के एक सुल्तान हुआ करता था एमबीटी, यानी कि मोहम्मद बिन तुगलक, इसी ने सांकेतिक सिक्के जारी किए थे, यानी कि पीतल और तांबे के सिक्के ढालकर उसके कीमत जो है सोना और चांदी के सिक्के के बराबर कर दिया गया था। तो हमारा सही आंसर हो जाएगा option number B, Muhammad bin Tughlaq. अगला प्रश्न है छह नंबर की राजा हर्षवर्धन के दरबारी कवि कौन थे? तो राजा हर्षवर्धन के जो दरबारी कवि थे, आपको इन सभी में अगर ऑप्शन देखेंगे तो बाणभट्ट जो हुआ करते थे राजा हर्षवर्धन के दरबारी कवि हुआ करते थे। हर्षवर्धन की बात करें तो ये उत्तर भारत के पहले थानेश्वर में और बाद में कन्नौज में ये शासन किए थे, ये दोनों याद रखेंगे। साथ ही साथ अगर बाणभट्ट की बात करें तो इनकी जो पुस्तक है वो हर्षचरित और कादम्बरी दोनों प्रसिद्ध है। सातवां प्रश्न, संगमरमर चट्टानों की किस श्रेणी में आता है? तो संगमरमर की बात करें तो संगमरमर एक कायांतरित चट्टान है। इसका निर्माण तब होता है जब चूना पत्थर ऊष्मा और दबाव के अंतर्गत आ जाता है, यानी कि ऑप्शन नंबर हमारा क्या हो जाएगा, सी, कायांतरित चट्टान।
आठवां प्रश्न, निम्नलिखित में से किस खेल में खिलाड़ियों के पास पास्कल के नियम का ज्ञान होना आवश्यक है? चढ़ाई में, पैराग्लाइडिंग में, राफ्टिंग में या स्कूबा डाइविंग में? तो यहाँ पर पास्कल के नियम की बात किया तो पहले आपको ये पता होना चाहिए कि पास्कल का नियम जो होता है वो लिक्विड मैकेनिकल यानी कि तरल यांत्रिकी के सिद्धांत से संबंधित है, इसलिए हमारा सही आंसर हो जाएगा scuba diving, option number D. नौ नंबर प्रश्न है कि I S D N, I S D N का संक्षिप्त रूप क्या होता है? तो I S D N से ये मतलब होता है कि इंटीग्रेटेड सर्विसेज डिजिटल नेटवर्क। क्या? इंटीग्रेटेड सर्विसेज डिजिटल नेटवर्क्स होता है, जो कि पब्लिक स्विच टेलीफोन नेटवर्क के परंपरागत सर्किट्स के ऊपर ये काम करता है, यानी कि सही आंसर ऑप्शन नंबर सी। उम्मीद है आपको हमारा ये छोटा सा प्रयास आपको पसंद आ रहे होंगे, तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर करते रहेंगे। चलिए दसवां प्रश्न है कि रानी दुर्गावती मदावी 1550 से 1564 तक, सॉरी माफ करेंगे, आखिर 1564 में मुगल सेनाओं से लड़ते हुए गढ़ कटंगा का बचाव करने के दौरान किस रानी की मृत्यु हो गई थी? गढ़ कटंगा का बचाव करने के लिए दौरान किस रानी की मृत्यु हो गई? तो रानी दुर्गावती की हो गई थी, ऑप्शन नंबर सी। चलते अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न कहता है ग्यारह नंबर, जो कि करंट से संबंधित है कि ओलंपिक काउंसिल ऑफ एशिया ने डैश को 2018 में हटाए जाने के बाद हांगझो चीन में आयोजित होने वाले एशियाई खेल 2022 में फिर से शुरू करने का फैसला लिया है। कौन सा? तो वह कौन सा गेम है? तो वह है क्रिकेट, ऑप्शन नंबर बी। 2018 में हटा दिया गया था और 2022 में पुनः शुरू किया जा रहा है। बारह नंबर है कि संयुक्त राष्ट्र की एकमात्र त्रिपक्षीय यानी कि ट्रिपेट एजेंसी कौन सी है? संयुक्त राष्ट्र की एकमात्र त्रिपक्षीय एजेंसी कौन सी है? यूनेस्को, यूनिसेफ, आईएलओ या इनमें से कोई नहीं। तो आईएलओ यानी कि इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन एकमात्र त्रिपक्षीय संयुक्त राष्ट्र एजेंसी है जो कि 1919 में इसकी स्थापना की जाती है, यानी कि सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। तेरह नंबर है कि महाबलीपुरम स्थित एकाश्मीय शैल मंदिर का प्रसिद्ध नाम क्या है? तो महाबलीपुरम जो कि तमिलनाडु के कांचीपुर जिले में है, एकाश्म चट्टान पर विद्यमान इस मंदिर को हम किस नाम से जानते हैं? तो रथ मंदिर के नाम से जानते हैं। चौदह नंबर प्रश्न, पृथ्वी के वायुमंडल में किस परत में ओजोन की परत होती है? आ, किस मंडल में जो है ओजोन मंडल है यानी कि ओजोन है, तो आपको पता होना चाहिए कि ओजोन पृथ्वी के समताप मंडल से संबंध रखता है और समताप मंडल क्षेत्र की एक परत होती है जो कि समताप के निचले क्षेत्र पर होता है और 20 से 30 किलोमीटर पृथ्वी से ऊंचाई रखता है।
पंद्रह नंबर प्रश्न है कि ग्रेट बैरियर रीफ कहाँ स्थित है? तो आपको ये पता होना चाहिए, यहाँ पर ध्यान से सुनेंगे। ग्रेट बैरियर रीफ को ही हम महान प्रवाल रोधिका के नाम से जानते हैं, जो कि ऑस्ट्रेलिया के उत्तर पूर्वी तट पर क्वींसलैंड द्वीप पर स्थित है। मुख्यतः ये याद रखना है, यानी कि हमारा सही आंसर हो जाएगा पंद्रह का प्रशांत महासागर के अंतर्गत, जो कि प्रशांत महासागर के पश्चिमी किनारे पर स्थित है। और यह भी याद रखेंगे कि जो ग्रेट बैरियर रीफ है यह विश्व का सबसे बड़ा प्रवाल भित्ति तंत्र है, इतना याद रखें। सोलह नंबर प्रश्न कहता है कि प्रसिद्ध दस राजाओं का युद्ध किस नदी के तट पर लड़ा गया? तो प्रसिद्ध दस राजाओं का युद्ध जो है यह लड़ा गया था कहाँ पर? तो आपको पता होगा परुष्णी नदी पर। दशराज्ञ युद्ध का जो वर्णन है यह हमें ऋग्वेद में मिलेगा और परुष्णी नदी जिसे ही हम वर्तमान में रावी नदी के नाम से जानते हैं, यहीं पर दशराज्ञ युद्ध कराया गया था। सत्रह नंबर प्रश्न है कि किस जैन सभा में अंतिम रूप से श्वेतांबर आगम का संपादन हुआ? तो जैन धर्म का जो प्रथम सम्मेलन हुआ था जिसमें चंद्रगुप्त मौर्य के काल में पाटलिपुत्रा में हुआ था, उसी समय अध्यक्ष हुआ करते थे स्थूलभद्र। इसी सम्मेलन के बाद जो है जैन धर्म का विभाजन श्वेतांबर और दिगंबर में हो गया और जहां पर ग्यारह अंगों का संकलन भी किया गया था, यानी कि सही आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी पाटलिपुत्रा। अठारहवां प्रश्न है कि रजत रजत सिक्के जारी करने वाला प्रथम गुप्त शासक कौन था? रजत यानी कि चांदी के रूप में। तो आपको ये पता होना चाहिए कि चंद्रगुप्त द्वितीय, चंद्रगुप्त द्वितीय ने तीन सौ अट्ठासी ईस्वी के आसपास में रुद्र सिंह तृतीय को समाप्त किया। ध्यान से सुनेंगे, चंद्रगुप्त द्वितीय ने तीन सौ अट्ठासी ईस्वी में रुद्र सिंह द्वितीय को समाप्त किया और शकों पर विजय उसके जीवन की महत्वपूर्ण सफलता थी और इसी कारण जो है चंद्रगुप्त द्वितीय को शकारी या शकों का दुश्मन तथा सहसांक भी कहा गया है, यानी कि सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। उन्नीसवां प्रश्न है कि रानी पद्मा पद्मिनी का नाम अलाउद्दीन के चित्तौड़ विजय से जोड़ा जाता है, उनके पति का नाम क्या था? यानी कि रानी पद्मिनी के पति का नाम क्या था ये बताना। तो ध्यान देंगे कि चित्तौड़ का एक राजा हुआ करते थे राणा रतन सिंह। राणा रतन सिंह से संबंधित हैं उनकी पत्नी पद्मिनी। प्रश्न है बिस्वा की हल्दी घाटी का युद्ध किस वर्ष हुआ था? तो आपको पता होगा कि 18 जून 1576 को गोकुंडा के निकट, ध्यान से सुनेंगे, 18 जून 1576 को गोगुंडा के निकट अरावली पहाड़ी की हल्दी घाटी में युद्ध हुआ था, जहां पर मानसिंह एवं आसफ खां तथा महाराणा प्रताप के बीच में युद्ध हुआ था, जहां पर महाराणा प्रताप की पराजय हो जाती है। यानी कि ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा? 1576, ऑप्शन नंबर बी। इक्कीसवां प्रश्न है कि बंदा बहादुर का मूल नाम क्या था? तो बंदा बहादुर का जो संबंध था बंदा सिंह बहादुर बैरागी के नाम से जाना जाता था। इनका मूल नाम बंदा बहादुर या लक्ष्मण देव या माधोदास के रूप में जाना जाता था, ऑप्शन नंबर बी।
अगला प्रश्न है बाईस की भारत में 1613 ईस्वी में अंग्रेजों ने अपनी पहली फैक्ट्री कहाँ स्थापित की थी? तो पहली फैक्ट्री सूरत में स्थापित किया था। कब? 1613 ईस्वी में। मगर ध्यान देंगे कि 1613 ईस्वी में अंग्रेजों ने अपनी पहली फैक्ट्री सूरत में स्थापित की। अगर यही बात कभी पूछ ले कि दक्षिणी क्षेत्र में सर्वप्रथम फैक्ट्री की स्थापना अंग्रेजों ने 1611 में मसूलीपट्टनम में किया था। चलते अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न है आपका तेईस, हिंदी का पहला समाचार पत्र उदंत मार्तंड जो कि 30 मई 1826 को प्रकाशित हुआ था, कहाँ से हुआ था? तो हिंदी का जो पहला समाचार पत्र के रूप में जो जाना जाता है उदंत मार्तंड, जो कि 1826 में कलकत्ता से प्रकाशित हुआ था। और इसके प्रकाशक कौन थे? तो जुगल किशोर शुक्ल इसके प्रकाशक थे और यह एक प्रकार का वीकली यानी कि साप्ताहिक पत्र के रूप में जाना जाता था। चौबीसवां प्रश्न है कि मुजफ्फरपुर बम कांड 1908 का संबंध इनमें से किसके साथ है? सावरकर, अजीत सिंह, प्रफुल्ल चाकी या बिपिन चंद्रपाल। तो सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि इसमें दो व्यक्ति थे। 1908 ईस्वी में प्रफुल्ल चाकी एवं खुदीराम बोस ने मुजफ्फरपुर का एक न्यायाधीश यानी कि जज हुआ करता था किंग्सफोर्ड, किंग्सफोर्ड को मारने का प्रयास किया जाता है, मगर गलती से वो कैनेडी नाम का एक व्यक्ति हुआ करता था, उसकी पत्नी और बेटी मारी जाती है, जिसमें खुदीराम बोस जो थे वो उनको फांसी दे दिया गया था और प्रफुल्ल चाकी जो थे ये खुद को आत्महत्या कर लिए थे। पच्चीसवां प्रश्न है कि इनमें से कौन बिहार में किसान आंदोलन के साथ जुड़े थे? राजेंद्र प्रसाद, सी आर दास, मोतीलाल नेहरू या भगत सिंह। तो बिहार के किसान आंदोलन से जुड़े अगर व्यक्ति की बात करें तो सही आंसर हो जाएगा राजेंद्र प्रसाद। और ये कब जुड़े थे? तो 1917 में जब चंपारण सत्याग्रह हुआ था उसी समय राजेंद्र प्रसाद भी गांधी जी के सहयोगियों में से एक थे। और उसके बाद उन्नीस सौ उनतीस में स्वामी सहजानंद सरस्वती ने बिहार में बिहार किसान संघ की स्थापना की थी। चलते अगला प्रश्न की ओर। छब्बीस नंबर प्रश्न कहता है कि निम्नलिखित में से कौन सा जिला धारवाड़ भूस्तरीय रचना वाला नहीं है? नहीं है मुंगेर, रोहतास, जमुई और नवादा। तो आपको यह पता होना चाहिए, धारवाड़ के कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट बता रहे वो ध्यान से सुनिएगा। दक्षिण बिहार के जितने भी जो अधिकांश क्षेत्र हैं धारवाड़ चट्टानी संरचना वहां पर पाई जाती है, जिसके अंतर्गत आपका नवादा, जमुई, मुंगेर, बांका, गया, नालंदा, नालंदा का राजगीर, ये सभी के सभी जो है वह धारवाड़ चट्टान के अंतर्गत आता है। यानी कि यहाँ पर जो हमारा सही आंसर हो जाएगा रोहतास, ये नहीं है। और रोहतास और कैमूर की बात करें तो ये बिहार में सोन नदी घाटी और विंध्य चट्टान पर्वत का समूह माना जाता है रोहतास और कैमूर।
अगला है सत्ताईसवां कि निम्नलिखित में से कौन सा भौगोलिक रूप से ग्रेट निकोबार के सबसे निकट है। ध्यान देंगे, ग्रेट निकोबार, निकोबार और अंडमान निकोबार जो होता है दो तरह के, उसमें ग्रेट निकोबार की बात करें तो सुमात्रा, बोर्नियो, जावा और श्रीलंका। इनमें अगर देखा जाए तो ग्रेट निकोबार भारत का दक्षिणतम द्वीप है और इसलिए यहाँ पर प्रश्न के अनुसार सबसे निकटतम इंडोनेशिया का सुमात्रा द्वीप हो जाएगा। ये प्रश्न के अनुसार है, यानी कि ऑप्शन नंबर ए। और छः डिग्री चैनल जो है ग्रेट निकोबार और सुमात्रा द्वीप के बीच में स्थित है। अगला प्रश्न है अट्ठाईसवां की गंगा नदी एकमात्र सहायक नदी है जिसका उद्गम मैदान को चिन्हित कीजिए। यानी गंगा की जो एकमात्र सहायक नदी जिसका उद्गम मैदान से होती है कौन सा है? तो आपको सोन, शारदा अथवा सरयू, गोमती और रामगंगा, इन चार ऑप्शन में देखा जाए तो जो सोन गोमती नदी है, गोमती नदी का उद्गम जो है मैदानी भाग से होता है। और बाकी और अगर बात करें सोन की तो सोन जो है अमरकंटक से होगा। शारदा की बात करें तो मापचाचुंग हिमनद तिब्बत से होता है। गोमती की बात करें तो उत्तर प्रदेश के पीलीभीत में फुलहर झील से होता है। और रामगंगा की बात करें तो कुमायूं हिमालय से होता है। और ये सभी में गोमती नदी का उद्गम जो है मैदानी भाग में आता है। अगला प्रश्न है उनतीस, अलमाटी बांध किस नदी पर स्थित है? तो आपको पता होगा अलमाटी बांध मेनली कर्नाटक के बीजापुर जिला के अंतर्गत अलमाटी नामक स्थान पर ही कृष्णा नदी पर स्थित है, ऑप्शन नंबर सी। और इस बांध का निर्माण जो है साल 2006 में अलमाटी बांध का हुआ था, जिसमें प्रधानमंत्री जो थे लाल बहादुर शास्त्री के नाम पर इस डैम का नाम रख दिया गया है। यानी कि आपसे ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि अलमाटी बांध का दूसरा नाम क्या है, तो लाल बहादुर शास्त्री डैम है। प्रश्न है तीस नंबर की राष्ट्रीय डेयरी शोध संस्थान स्थित है। तो राष्ट्रीय डेयरी शोध संस्थान हरियाणा के करनाल जिला में स्थित है, जो कि यह 1923 में बना था और जिस समय बना था 1923 में, उस समय मुख्यालय इसका बेंगलुरु था। बाद में उन्नीस सौ पचपन में, उन्नीस सौ पचपन से करनाल बन गया है। अगला है इकतीसवां कि नेपा नगर का संबंध किस उद्योग से? तो आपको पता होना चाहिए कि मध्य प्रदेश में एक जगह है नेपा नगर। नेपा नगर जो है अखबारी कागज उद्योग के लिए प्रसिद्ध है और यह उन्नीस सौ सैंतालीस में स्थापित हुआ था। पहले उन्नीस सौ सैंतालीस में स्थापित हुआ था प्राइवेट में, उसके बाद उन्नीस सौ उनचास में इसको मध्य प्रदेश सरकार ले लिया और उन्नीस सौ उनसठ में फिर ये भारत सरकार के अंतर्गत काम करने लगा। और यह जो है एशिया में इस तरह की पहली अखबारी कागज मिल हुआ करता था। बत्तीस नंबर प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? मोरमू गोवा, गोवा, पारादीप उड़ीसा, मंगलुरु कर्नाटक, मुंद्रा आंध्र प्रदेश। मुंद्रा की अगर बात करें तो आपका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। आप प्रश्न किया है सुमेलित नहीं है तो मुंद्रा जो है आंध्र प्रदेश नहीं गुजरात में स्थित है, बाकी अन्य सभी सही है।
तैंतीस नंबर प्रश्न है कि आल्प्स पर्वत श्रेणी निम्न में से किस देश का हिस्सा नहीं है? फ्रांस, जर्मनी, ऑस्ट्रिया और इंग्लैंड। तो आपको पता होना चाहिए कि आल्प्स पर्वत श्रेणी जो है इसका विस्तार यूरोप के France, Switzerland, Monaco, Italy, Liechtenstein, Austria, Germany एवं स्लोवेनिया से है। इसको एक बार बैक करके आप फिर से सुन लेंगे। जो आल्प्स पर्वत है इसकी सर्वोच्च चोटी माउंट ब्लैक है और जो फ्रांस एवं इटली की सीमा पर स्थित है, इतना याद रखेंगे। यानी कि हमारा सही आंसर हो जाएगा इंग्लैंड से कोई संबंध नहीं। चौंतीसवां प्रश्न इंपॉर्टेंट है, ध्यान से समझेंगे। कहता है कि भारत और चीन के अतिरिक्त निम्नलिखित में से कौन से समूह में दिए गए देश म्यांमार के सीमावर्ती है? यानी कि भारत और चीन के साथ म्यांमार से सीमा साझा करने वाले कौन-कौन से देश हैं? तो आपको पता होना चाहिए कि म्यांमार के पड़ोसी देशों में भारत जो है, उसके बाद बांग्लादेश आता है, उसके बाद चीन आता है, फिर थाईलैंड आता है, ये सभी शामिल है। यानी कि थाईलैंड, लाओस और बांग्लादेश इतना इसके अंतर्गत आता है। अगर हम बात कर ले म्यांमार से सबसे ज़्यादा सीमा साझा करने वाला कौन सा, तो लगभग चीन, उसके बाद थाईलैंड, उसके बाद भारत, ये सभी का सीक्वेंस मिलता है। अगला प्रश्न है पैंतीसवां, ग्रेट बैरियर रीफ है। तो ऑप्शन बाकी के दो उधर है, मगर इसका आंसर ऑप्शन नंबर ए है, ऑस्ट्रेलिया के निकट एक प्रवाल भित्ति, जो कि आगे इससे पहले भी एक प्रश्न इससे संबंधित था, जहां पर हमने बताया था कि एक क्वींसलैंड द्वीप पर स्थित है। आगे चलते हैं छत्तीस नंबर प्रश्न। छत्तीसवां प्रश्न कहता है कि ग्रंथ पुरस्कार योजना, ग्रंथ पुरस्कार योजना के तहत डॉक्टर ग्रियर्सन पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो डॉक्टर ग्रियर्सन पुरस्कार मैथिली और मगधी के पुस्तक के लिए दिया जाता है, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। सैंतीसवां है कि एक्साइज ड्यूटी किस पर लगने वाला चार्ज है? तो एक्साइज ड्यूटी की अगर बात करें तो यह वस्तुओं का उत्पादन या बिक्री से संबंधित होता है और सेंट्रल एक्साइज एक्ट 1944 में लाया गया था, जो कि उसके बाद उन्नीस सौ पचासी में इसे प्रत्येक वस्तु पर एक्साइज ड्यूटी अनिवार्य कर दी गई है और अधिकांश वस्तुओं पर जो है यह लगभग 16% होती है, मगर ये बढ़ घट सकता है, यानी कि घटाया या बढ़ाया जा सकता है एक्साइज ड्यूटी को। सही आंसर ऑप्शन नंबर सी। अड़तीसवां है कि भारतीय जीवन बीमा निगम है, यानी कि एल I C. L I C की बात करें तो यह एल I C जो है संसद में एक स्पेशल एक्ट के द्वारा बनाया गया एक कंपनी है। यह भारत की सबसे बड़ी बीमा और निवेशक कंपनी है, जिसकी स्थापना उन्नीस सौ छप्पन में हुआ था, यानी कि ऑप्शन नंबर बी। उसके बाद है उनचालीसवां के निम्नलिखित में से कौन सा संगठन बफर स्टॉक फाइनेंसिंग सुविधा प्रदान करता है? बफर स्टॉक फाइनेंसिंग सिस्टम, इनमें आरबीआई, वर्ल्ड बैंक, आईएमएफ या एडीबी। तो अगर बात किया जाए बफर स्टॉक फाइनेंसिंग सिस्टम जो है यह आईएमएफ के द्वारा प्रदान की जाती है। आईएमएफ यानी कि इंटर इंटरनेशनल मॉनिटरिंग फंड, जिसकी स्थापना 1945 में होता है, मुख्यालय वाशिंगटन डीसी होता है।
चालीसवां है कि भारतीय संविधान में जैसा निहित है निम्न में से कौन सा समानता के मौलिक अधिकार में सम्मिलित नहीं है? तो समानता के मौलिक अधिकार में जो शामिल नहीं है उनमें आर्थिक समानता नहीं है। बाकी कानून के समक्ष समानता, सामाजिक समानता, अवसर की समानता, ये सभी स्थित है, शामिल है। और आपको यह भी पता होगा कि मौलिक अधिकार जो है भाग तीन के अंतर्गत काम करता है, अनुच्छेद चौदह से अट्ठारह के बीच में जो है, या ये वाला कौन सा, तो समता के अधिकार के रूप में काम करता है। और टोटल बारह से पैंतीस तक मौलिक अधिकार है। इकतालीसवां है कि भारतीय संसद की सबसे बड़ी समिति कौन सी है? तो भारतीय संसद की सबसे बड़ी समिति के रूप में अगर देखा जाए तो प्राकलन समिति को माना जाता है। भारतीय संसद की सबसे जो बड़ी समिति है वह प्राकलन समिति है, जिसका गठन प्रत्येक वर्ष लोकसभा में बजट प्रस्तुत किए जाने के बाद एक वर्ष के लिए किया जाता है, जिसके अंतर्गत लोकसभा के ही टोटल तीस सदस्य होते हैं, राज्यसभा के कोई सदस्य नहीं होते हैं। अगर हम बात कर ले लोक लेखा समिति, तो लोक लेखा समिति में टोटल बाईस सदस्य होते हैं, जिनमें पंद्रह लोकसभा, सात राज्यसभा। लोक उपक्रम समिति की बात करें तो इसमें भी बाईस सदस्य, पंद्रह लोकसभा, सात राज्यसभा के होंगे। और याचिका समिति की बात करें तो याचिका समिति संसद द्वारा गठित एक जांच समिति होती है और इस समिति का गठन संसद के दोनों सदनों द्वारा किया जाता है। और इसमें लोकसभा में जो रहेगा पंद्रह सदस्य और राज्यसभा में दस सदस्य याचिका समिति में रहते हैं। अगला है बयालीसवां प्रश्न। बयालीसवां कहता है कि कौन राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग का पदेन सदस्य नहीं है। ऑप्शन देख लेंगे। ऑप्शन में अगर आप देखेंगे तो ऑप्शन नंबर बी जो है भारतीय विधि आयोग का अध्यक्ष जो है वो राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग का पदेन सदस्य नहीं है। बाकी राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग का अध्यक्ष, राष्ट्रीय अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति आयोग का अध्यक्ष, राष्ट्रीय महिला आयोग का अध्यक्ष, ये सभी किसके अंतर्गत मानव अधिकार आयोग का सदस्य के रूप में होते हैं। तैतालीसवां प्रश्न, तैतालीसवां कहता है कि संविधान अंठावनवां संशोधन विधेयक किससे संबंधित है? तो भारतीय संविधान का अंठावनवां संशोधन विधेयक जो है राष्ट्रीय न्यायिक आयोग, राष्ट्रीय न्यायिक आयोग के गठन से है। जबकि ध्यान रखेंगे कि राष्ट्रीय न्यायिक नियुक्ति आयोग का गठन निन्यानवा संशोधन 2014 में किया गया था। ध्यान से समझेंगे, राष्ट्रीय न्यायिक नियुक्ति आयोग की बात निन्यानवेवां संविधान संशोधन 2014, जबकि अंठावनवा में क्या है, राष्ट्रीय न्यायिक आयोग का गठन। आगे चौवालीसवां है विश्व पोलियो दिवस। विश्व पोलियो दिवस निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? तो हर साल ये 24 अक्टूबर को विश्व पोलियो दिवस मनाया जाता है। यह इसी दिन पोलियो टीका की खोज हुई थी जोनास सॉल्क के द्वारा, इसलिए तो 24 अक्टूबर ऑप्शन नंबर ए। अगला है पैंतालीसवां कि हिंदी एवं गुजराती की 300 फिल्में और रामायण में रावण का किरदार निभाने वाले किस कलाकार का बिरासी वर्ष की उम्र में निधन हो गया है? तो ये मुख्यतः आपका सही आंसर हो जाएगा option number A Arvind Trivedi का।
चलिए, रामायण में रावण जो थे अरविंद त्रिवेदी ही थे। आगे चलते हैं छियालीसवां प्रश्न। छियालीसवां कहते हैं कि किस भारतीय शहर को भारत का पहला वाटर प्लस शहर घोषित किया गया? तो ये इंदौर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। करंट से संबंधित प्रश्न है ये। सैंतालीसवां है कि क्वाड चार देशों का एक समूह है, भारत, अमेरिका, जापान और ऑस्ट्रेलिया, ऑप्शन नंबर सी। अड़तालीसवां है कि एलपीजी उपभोक्ता के मामले में बिहार का सबसे पिछड़ा जिला क्रम कौन सा है? एलपीजी उपभोक्ता के मामला में तो हो जाएगा बांका, अररिया और किशनगंज। बिहार का सबसे समृद्ध जिला का क्रम में अगर देखा जाए तो जो सबसे बढ़िया है वो आपका पहले मुजफ्फरपुर, फिर पटना, फिर आपका बेगूसराय, ठीक है, और सबसे पीछे है बांका, अररिया और किशनगंज। मुजफ्फरपुर, पटना, बेगूसराय एलपीजी में सबसे आगे और बांका, अररिया, किशनगंज सबसे पीछे। अगला है उनचासवां प्रश्न कि हाल ही में बिहार के किस जिले में पर्यावरण की जानकारी देने के लिए एक कॉल सेंटर की स्थापना की गई है? तो यह सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, पटना में। अगला है पचासवां कि बिहार का पहला फॉरेंसिक साइंस डिपार्टमेंट खोलने का प्रस्ताव रखा गया है किस जिला में? पहला फॉरेंसिक साइंस डिपार्टमेंट तो यह खोला जाएगा मुख्यतः आपके कहाँ पर? भोजपुर में, ऑप्शन नंबर बी। और ये वीर कुंवर सिंह विश्वविद्यालय में राज्य का पहला फॉरेंसिक साइंस डिपार्टमेंट खोला जाएगा। तो ये थे पचास प्रश्न जी के, जी एस और करंट के, सॉरी जी के और करंट के। अब जो आगे के पच्चीस प्रश्न मिलेंगे वो टोटली साइंस के होंगे और ये साइंस आपके मोस्ट इम्पॉर्टेंट पॉइंट रहते हैं किसी भी एग्जाम को वेरी करने के लिए, क्योंकि आर्ट्स पार्ट सबका लगभग मजबूत होता है, तो साइंस पर थोड़ा ज़्यादा ध्यान देंगे। और देखिए पच्चीस प्रश्न इक्यावनवा कहता है कि निम्नलिखित में से सूर्य तथा पृथ्वी से विकिरित ऊष्मा के अवशोषण के लिए सबसे आवश्यक कौन सा है? तो इन सभी में कार्बन डाइऑक्साइड, कार्बन डाइऑक्साइड जो कि एक ग्रीन हाउस गैस भी है। बावनवा प्रश्न कहता है कि निम्नलिखित में से किसका शरीर सिर से पूंछ तक खंडित होता है? मोलस्का का, संधिपाद यानी कि आर्थ्रोपोडा का, वलियन का या अंतर्गुही का। तो इसमें अगर देखा जाए तो एनिलीडा या वलियन जाति जो होता है इसके पूरे शरीर जो है खंडित होता है, यानी कि टुकड़े टुकड़े में होता है। तिरपनवा तिरपनवा कहता है निम्नलिखित में से किसके मध्य सिनेप्स अंतराल स्थित होता है? सिनेप्स अंतराल की अगर बात किया जाए तो दो न्यूरॉन के मध्य का अंतर सूत्र युग्मन कहलाता है और यही एक संरचना होती है जो न्यूरॉन यानी कि तंत्रिका तंत्र को दूसरे न्यूरॉन से इलेक्ट्रिकल या केमिकल सिग्नल को पहुंचाने में मदद करता है, यानी कि सही आंसर हो जाएगा दो तंत्रिका कोशिका। क्या सिनेप्स अंतराल कहाँ पर रहेंगे? तो दो तंत्रिका कोशिका में।
चौवनवा प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा या से हार्मोन स्त्रियों में पाया जाता है? एस्ट्रोजन, प्रोजेस्ट्रॉन और टेस्टोस्टेरोन। तो अगर बात किया जाए स्त्रियों में तो इसमें कौन कौन सा एस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रॉन जो है ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो जाएगा। एस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन महिलाओं में प्रजनन के स्वास्थ्य पर निर्भर करता है और प्रभाव डालता है। अगला है पचपन की एक सामान्य मनुष्य के लिए सुस्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी सेंटीमीटर में कितना होता है? सेंटीमीटर में तो 25 सेंटीमीटर, ऑप्शन नंबर बी। अगला है 56 की निम्नलिखित में से किसे अजीर्ण के इलाज के लिए उपयोग किया जाता है? अजीर्ण यानी कि इसका मतलब एंटासिड, एंटासिड यानी कि ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। प्रत्यल्म का पदार्थ है जो कि देश की सॉरी पेट की अम्लता को उदासीन करता है। आगे चलते हैं, प्रश्न है अपना 57। 57 कहता है कि जे जे थॉम्सन को डैश की खोज के लिए भौतिकी में नोबेल पुरस्कार मिला था। तो बात पहले अगर जे जे थॉम्सन की कर ले तो जे जे थॉम्सन जो है यह भौतिकी से संबंधित आपका इलेक्ट्रॉन की खोज के कारण उन्नीस सौ छह ईस्वी में जे जे थॉम्सन को नोबेल पुरस्कार मिला था। अगला है 58 के किस गैस को उसकी ठोस अवस्था में शुष्क बर्फ भी कहा जाता है? तो ये कहा जाता है कार्बन डाइऑक्साइड को। शुष्क बर्फ को कभी-कभी कर्डिस के रूप में भी जाना जाता है, कर्डिस, कर्डिस, ठीक है, ऐसा। अगला है 59 की प्रत्यावर्ती धारा एसी को दिष्ट धारा डीसी में बदलने के लिए किस युक्ति का प्रयोग करेंगे? तो इसके लिए आपको पता होगा रेक्टिफायर। 60 नंबर है कि बुरादे से ढकी हुई बर्फ जल्दी से क्यों नहीं पिघलती? क्यों नहीं पिघलेगा? क्योंकि बुरादा उष्मा का कुचालक होता है। इकसठ नंबर है कि महासागर में डूबी हुई वस्तुओं की स्थिति जानने के लिए निम्न में से किस यंत्र का प्रयोग किया जाता है? तो सोनार का प्रयोग करेंगे, ऑप्शन नंबर डी। बासठ है कि दाब की इकाई क्या है? तो दाब का इकाई जो हो जाएगा सही आंसर न्यूटन प्रति वर्ग मीटर, ऑप्शन नंबर ए, जिसे हम पास्कल के नाम से भी जानते हैं। तिरसठ है कि तेल जल के तल पर फैल जाता है क्योंकि, क्यों फैलेगा? क्योंकि तेल का तल तनाव पानी से कम होता है। चौसठवां प्रश्न है कि अधोलिखित में कौन सा रंग इंद्रधनुष के मध्य में दिखाई देता है? तो इंद्रधनुष के मध्य में हरा रंग। अगला है पैंसठवां कि ठोस कपूर से कपूर बाष्प बनाने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? तो ठोस कपूर से कपूर बाष्प बनाने की प्रक्रिया को ऊर्ध्वपातन यानी कि सब्लिमेशन के नाम से जाना जाता है, जिसके अंतर्गत नेफ्थलीन, कपूर, आयोडीन ये सभी आते हैं। अगला है 66 की चूना पत्थर का रासायनिक नाम। चूना पत्थर का रासायनिक नाम कैल्शियम कार्बोनेट CaCO3 होता है। अगला है हमारा 67 के निम्नलिखित में से कौन सा दवा रवा क्रिस्टल नहीं है? तो हमारा सही आंसर हो जाएगा 67 का गंधक जो है क्रिस्टल नहीं है। अगला है 68 की वायुयानों के टायरों में भरने के लिए किस गैस का प्रयोग किया जाता है? तो वायुयान के टायर में भरने के लिए जो हम गैस का प्रयोग करते हैं वह मुख्यतः हीलियम गैस होता है, ऑप्शन नंबर सी, क्योंकि ये हल्का होता है।
अगला है 69 कि मिर्च की तीक्ष्णता का कारण क्या होता है, इंपॉर्टेंट और अक्सर पूछा जाता है। तो मिर्च की अगर बात करें तो मिर्च एक सोलेनेसी कुल की पौधा होता है। इसका उपयोग हम लोग सब्जी वगैरह में करते हैं और ये मुख्य रूप से इसमें कैप्सेसिन की उपस्थिति के कारण तीखा होता है। अगला है 70 की पशुओं विशेषता दुधारू गौ के अनुपूरक भोजन के रूप में प्रयुक्त जैव उर्वरक कौन सा है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा अजोला, ऑप्शन नंबर बी। अगला है 71 कि किसी देश के सॉरी किसी देश के वैज्ञानिकों ने एक ऐसा कृत्रिम रक्त बनाया है जो प्लास्टिक रक्त की किस्म है जिसे किसी मरीज को डैश का विचार किए बिना दिया जा सकता है। तो सही आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर बी, ब्रिटेन का। ब्रिटेन के वैज्ञानिकों ने प्लास्टिक कणिकाओं से कृत्रिम रक्त बनाया है जिसे किसी भी मरीज में प्रयोग किया जा सकता है। अगला है 72 कि प्रकाश संश्लेषण में कौन सा प्रकाश सबसे अधिक प्रभावकारी है? तो प्रकाश संश्लेषण में जो प्रकाश सबसे अधिक प्रभावकारी है उनमें हो जाएगा लाल। आगे देखते हैं 73 है कि एक मनुष्य को बेरी बेरी सूखा रोग व स्कर्वी की बीमारी होगी यदि वह नहीं ले रहा है, यानी कि इनमें से क्रमशः में आपको आंसर देना है। तो बेरी बेरी के लिए विटामिन बी वन, सूखा रोग यानी कि रिकेट्स के लिए डी और स्कर्वी के लिए विटामिन सी जिम्मेदार होता है। अगला प्रश्न है 74 की दूध में प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट के अतिरिक्त पोषक दायक अन्य तत्वों में शामिल है। दूध में प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट के अलावा और क्या मिलता है? तो कैल्शियम और पोटेशियम मिलता है, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। ध्यान रखिएगा कि पूर्ण दूध को पूर्ण आहार कहा गया है। दूध में अधिकांशतः लगभग सत्तासी प्रतिशत जल होता है, शेष भाग में ठोस द्रव ये सभी माना जाता है। मगर दूध को नहीं, दूध को पूर्ण आहार नहीं माना गया, ठीक है, इसमें कुछ कुछ कमी होती है। अगला है सेवेंटी फाइव और आखिरी प्रश्न है, आ, कहता है कि गैसीय स्थिति में पाया जाने वाला हार्मोन है एब्सिसिक एसिड, एथिलीन, गिब्रेलिन्स या ऑक्सिन्स। एक बार आप जाते जाते पहले वीडियो को शेयर कर दीजिए, साथ ही साथ वीडियो को अभी तक आपने लाइक नहीं किया है तो लाइक करके जाएंगे। और आप लोग से एक रिक्वेस्ट है, आप लोग ज़रूर वीडियो को आप अन्य सभी दोस्तों तक शेयर किया करें। आप सपोर्ट नहीं करते हैं तो मेरा भी आ, फिर मन नहीं करता वीडियो बनाने के लिए। आपके लिए हम अगर मेहनत करते हैं तो थोड़ा सा आप भी अगर हमारे सपोर्ट करेंगे तो हम भी आपको समय पे वीडियोज़ वगैरह आपको प्रोवाइड कराते रहेंगे, आपका भी कुछ अच्छा होता रहेगा। तो थोड़ा हमारी भी अच्छाई के बारे में सोचें और हमें अपना सपोर्ट और प्यार ज़रूर दिया करें। तो चलिए इसका आंसर देख लेते हैं सेवेंटी फाइव का, आ, कि गैसीय स्थिति में पाया जाने वाला हार्मोन कौन सा है, तो वो एथिलीन। और एथिलीन क्या करता है कि एथिलीन जो है पौधे की लंबाई चौड़ाई में वृद्धि करता है, साथ ही साथ हार्मोन फलों के पकाने में भी काम आता है। तो ये था पूरे के पूरे आपके पचहत्तर प्रश्न जी के जी एस के। बाकी के PDF आपको ये पूरा 150 प्रश्नों का है इसमें मौजूद, इसको आप हमारे टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं। साथ ही साथ प्लेटफॉर्म का पंद्रह सेट अपलोड कर दिए गए हैं, वो भी आप ज़रूर देख लिया करेंगे। सभी का सेट आपको मौजूद है बिहार एसएससी के प्लेलिस्ट में। तो उम्मीद करेंगे वीडियो आपको हेल्पफुल लगा होगा। तो जाते जाते पुनः आपसे कहेंगे एक और लाइक शेयर कमेंट जरूर करके जाएं, और आप यहाँ तक पहुँचे इसलिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। हमारे साथ यूँ ही बना रहें और अभी के लिए इतना ही। आज के लिए जय हिंद।